तो है दोस्तों, आपको स्वागत है हमारे चैनल पे। तो आज हम पढ़ने वाले हैं component of data warehouse architecture, ठीक है। क्या कंपोनेंट होते हैं इसके अंदर, तो इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है अगर आपको कंपोनेंट भी देखने हैं इसके, ठीक है, क्योंकि अगर डाटा बेस अगर आर्किटेक्चर आता है या एग्जाम में आता है कि डाटा वेयर हाउस बनाओ तो आप कंपोनेंट लिखते हो तो आपको एक्स्ट्रा मार्क्स इसके मिलते हैं। तो सिंपल है, कुछ नहीं है, चार टाइप के कंपोनेंट होते हैं। पहला होता है कि टिपिकल रिलेशन डाटाबेस, इसमें क्या होता है कि जो raw centred row centred database होता है, ठीक है, मतलब जो भी चीज़ में रो और कॉलम के बेसिस पे यहाँ पर डाटा वेयरहाउस बनाया जाता है। जैसे कि इस एग्जांपल के लिए माइक्रोसॉफ्ट एसक्यूएल या फिर ओरेकल इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है, ठीक है। और जो कॉमन यूज़र होता है, ठीक है, वो इसको इस्तेमाल करता है टिपिकल रिलेशन डाटाबेस को। अब आता है एनालिटिकल डाटाबेस, जिसको डेवलप करते हैं डाटा स्टोरेज के लिए प्लस एनालिसिस के लिए या फिर एनालिटिक्स के लिए, ठीक है। इसमें इसमें आता है आपका टेरा डाटा। तो क्या होता है कि अगर आपको कुछ भी एनालाइज करना है तो इसकी मदद ली जाती है, ठीक है। तीसरा आता है आपको सॉफ्टवेयर फॉर डाटा मैनेजमेंट, कुछ भी अगर डाटा मैनेजमेंट करना है आपको या फिर हार्डवेयर का मैनेजमेंट करना है तो उसके लिए भी यहाँ पर आ, हमारे पास डाटा वेयर हाउस होता है, जिसको इसको इसकी कुछ एग्जाम्पल जैसे कि सैप हो गया, ठीक है, हैना हो गया, सैप हैना हो गया, सॉरी एक ही वर्ड है, और ओरेकल एक्स एक्सा डाटा हो गया, ठीक है। तो इसके ये कुछ फीचर्स हैं। और चौथा क्लाउड बेस्ड डाटा जो डाटाबेस होता है वो भी डाटा वेयरहाउस के अंदर ही आता है। इसमें क्या होता है, होस्टेड है या फिर आपको रिट्रीव करना है क्लाउड से, तो इसमें आपकी मदद करता है। इसके सबसे बेस्ट एग्जांपल है अमेजॉन रेडशिफ्ट और गूगल बिग क्वेरीज, ठीक है। अब ईटीएल जो टूल्स हैं, अगर वो एग्जाम में आता है तो आप सिंपल इसकी डेफिनेशन लिख सकते हो, उसकी जो पूरी वीडियो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। तीसरा आता है आपका मेटा डाटा। मेटा डाटा होता है क्या है, तो जैसे कि हम बताते हैं कि डाटा के डाटा, ठीक है, इसके भी दो दो टाइप होते हैं, जैसे कि टेक्निकल मेटा डाटा, दूसरा होता है बिजनेस मेटा डाटा। इसकी पूरी एक सेपरेट वीडियो, ठीक है, आपको प्ले लिस्ट मिल जाएगी, जिसमें पूरा मैंने अच्छे से पूरा डिस्क्राइब कर रखा है इसको क्या है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप शॉर्ट में समझ लीजिए कि टेक्निकल मेटा डाटा में क्या होता है कि इन्फॉर्मेशन जो भी डेवलप के डेवलपर के द्वारा जो स्टोर की जाती है वो टेक्निकल मेटा डाटा में होती है। बिजनेस मेटा डाटा में क्या होता है कि जो भी इन्फॉर्मेशन जो ऑफर करता है, ठीक है, जो ईजी अंडरस्टैंडेबल हो स्टैंड पॉइंट ऑफ डाटा से, उसको हम बिजनेस मेटा डाटा के अंदर रखते हैं, ठीक है। जो ईजी टू अंडरस्टैंड हो उसको हम बिजनेस मेटा डाटा में रखते हैं, और जो इन्फॉर्मेशन डेवलपर के काम के आती है उसको हम टेक्निकल मेटा डाटा के अंदर रखते हैं। तो सिंपली ये, ये भी कह सकते हैं कि जो एनालिस्ट है या फिर जो साइंटिस्ट है उसको टेक्निकल मेटा डाटा दिया जाता है, और जो यूजर्स हैं या फिर जो कस्टमर्स हैं उनको बिजनेस मेटा डाटा दिया दिया जाता है प्रोसेस करने के लिए। तो इस तरीके से आप उसको क्लासीफाई कर सकते हो, ठीक है। अब चौथा पॉइंट आता है कि डाटा एक्सेस टूल्स, ठीक है, उसमें ओलैप टूल्स आते हैं, जो भी ओलैप के टूल्स हैं वो ओलैप क्या है पूरा आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। और दूसरा आता है यहाँ पर data mining tool data warehouse के लिए, ठीक है। तो यार कुछ ये पॉइंट थे, कंपोनेंट थे कुछ डाटा वेयर हाउस आर्किटेक्चर के, जिनको एग्जाम में आप लिखोगे या समझोगे तो आपकी हेल्प होगी। Thank you.